प्रेंड्स बायो एनर्जी के खेत्र में भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। पिछले साल अगस्त में हमने एशिया की पहली 2G इथेनॉल बायो रिफाइनरी के स्थापना की। हमारी तैयारी इस तरह के 12 कॉमर्सियल 2G इथेनॉल प्रांट्स बनाने की है। सस्टेनेबल एविशन फ्यूल और रिनियबल डीजल की कॉमर्सियल उप्योगीता की दिशा में भी हमारे प्रयास जारी है। इस साल के बजेट में हमने गोबर्दन योजना के तहर्ट फाइव हंडेड नए वेस्टू वेल्ट प्लांट्स बनाने का एलान किया है। इसमें 200 कॉम्परेट बायोगेस प्लांट्स और 300 कॉम्मिनिटी या क्लस्टर बेट प्लांट्स शामील है। इसमें भी आप सभी के लिए हजारों करोड रुपिय के इन्वेस्टमेंट के रास्ते बनने वाले हैं। साथियों एक और सेक्टर जिसमें भारत विश्व में लीड ले रहा है वो है ग्रीन हाइड्रोजन का। नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन 21 सदी के भारत को नई दिशा देगा। इस दसक के अंत्र तक हम 5 MMTPA ग्रीन हाइड्रोजन के प्रोड़क्शन का लक्ष लेकर चल रहे हैं। इसमें भी 8 लैक करोड रुपिये से अधिक के इन्वेस्टमेंट की संभावना हैं। भारत अगले 5 वर्षों में ग्रे हाइड्रोजन को रिप्लेस करते हुए ग्रीन हाइड्रोजन का हिस्सा 25 परसेंट तक बढ़ाएगा। ये भी आपके लिए बहुत बड़ा आउसर होगा। फ्रेंट्स एक और महत्वपन विशाय इवीएस की बैटरी कॉस्ट का भी है। आज इलेक्रिक वहिकल में बैटरी की कॉस्ट 40 से 50 परसेंट तक होती है। इसलिए इस दिशा में हमने 50 गीगावाट आवर्स की एडवांस केमिस्ट्री सेल बनाने के लिए 18,000 करोड रुपे से जादा की P&I स्किम शुरू की है। देश में बैटरी मैनुफेक्टरिंग फेसलिटी थापित करने के लिए एक अच्छा आउसर है। फ्रेंट्स भारत में बन रही निवेश की इन संभावनाओं को हमने एक सब्ता पहले आये हैं बजेट में और मजबूत किया है। बजेट में रिन्यूबल एनरजी, एनरजी एफिजन्सी, सस्टेनिबल ट्रांस्पोरेशन और ग्रीन टेकनोलोजीज को और एन्करेज किया गया है। इसमें 35,000 करोड रुपिये प्रावरिटी केपिटल इन्वेस्टमेन के लिए रखे गए हैं ताकि एनरजी टांजिशन और नेट जीरो अबजेक्टिविस को बल मिले। बजेट में हमने केपिटल एक्सपेंडिचर के लिए दस लाग करोड रुपिये का भी प्रावदान किया है। इससे भी ग्रीन हाइड्रोजन से लेकर सोलार और रोड जैसे हर तरह के इंफ्रासेक्टर को गति मिलेगी। साथियों 2014 के बाद से ग्रीन एनरजी को लेकर भारत का कमिट्मेंट और भारत के प्रयास पूरी दुनिया को देख रहे। बीते नव वर्षों में भारत में रिन्यूअबल एनरजी कैपसिटी करीब 70 गीगावर्ट से बढ़ कर करीब 170 गीगावर्ट हो चुकी है। इसमें भी सोलर पावर कैपसिटी 20 टाइम से ज़्यादा बड़ी है। आज भारत विन्ग पावर कैपसिटी के मामले में दुनिया में चोथे नंबर पर है। हम इस दसक के अंतर तक 50 परसेंट नोन फोसिल फ्यूल कैपसिटी का लक्ष लेकर चल रहे हैं। हम बायो फ्यूल पर इथेनोल ब्लेंडिंग पर बहुत तेजी से काम कर रहे हैं। बीते नव वर्षों में पैट्रोल में इथेनोल ब्लेंडिंग को हम देड़ परसेंट से बढ़ा कर 10 परसेंट कर चुके हैं। अब हम 20 परसेंट इथेनोल ब्लेंडिंग के लग्ष की तरफ बढ़ रहे हैं। आज यहां E20 रोल आउट किया जा रहा है। पहले फेज में देश के 15 शहरों को कवर किया जाएगा। और फिर आने वाले दो वर्षों में देश भर में इसका विस्तार किया जाएगा। यानि E20 भी आपके लिए देश भर में बहुत बड़ा मार्केट बनने जा रहा। साथियों आज भारत में एनरजी ट्रांजिशन को लेकर जो मास मुमेंट चल रहा है। वो अध्यान का विशा है। ये दो तरीके से हो रहा है। पहला एनरजी के रिन्यूबल सोर्च का तेज गती से एड़ोप्शन का और दूसरा एनरजी कंजर्वेशन के प्रभावी तरीकों का एड़ोप्शन भारत के नागरिक आज बड़ी तेजी से एनर्जी के रिन्यूबल सोर्जिस को अपना रहे सोलर पावर से चलने वाले घर सोलर पावर से चलने वाले गाउं सोलर पावर से चलने वाले एरपोर्ट सोलर पंप से हो रही खेती ऐसे अनेक उदारण है बीते नव वर्षों में भारत ने अपने 19 करोड से ज़्यादा परिवारों को clean cooking fuel से जोड़ा है आज जो solar cup top launch किया गया है वो भारत में green और clean cooking को नया आयाम देने जा रहा है उमीद है कि अगले दो-तीन साल में ही तीन करोड से अधिक गरों में solar cup top की पहुँच बन जाएगी इससे एक तरह से भारत किचेन में क्रांती लाने का काम करेगा भारत में 25 करोड से अधिक परिवार है आप कल्पना कर सकते हैं कि सिर्फ solar cup crop से जुड़े निवेश में आपके लिए कितनी संभावनाय बन रही है सात्यों भारत के नागरिक एनर्जी कंजर्वेशन के प्रभावी तरीकों की तरफ तेजी से सिप्ट हो रहे हैं अब ज्यादातर घरों में स्ट्रीट लाइट्स में LED बल्ब का इस्तिमाल होता है भारत के घरों में स्मार्ट मिटल लगाये जा रहे हैं लार्ज स्केल पर CNG और LNG को अपनाया जा रहा है इलेक्ट्रिक वेहिकल्स की बढ़ती लोगप्रियता इस दिशा में बड़े बदलाव के संकेत दे रहे हैं साथियों ग्रीन ग्रोथ की तरफ एनर्जी ट्रांजिशन की तरफ भारत के बड़े प्रयास हमारी वेल्यूस को भी रिफ्लेक करते हैं करते हैं